Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो फिर गाइस आज हम देखने वाले हैं सहलग्नता linkage. ये जो है बीएससी में भी है और ट्वेल्थ में भी है, तो फिर दोनों क्लास के लिए जो है हेल्पफुल हो सकता है। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि मैं बीएससी लेवल में जो है नोट्स तैयार करता हूँ कि कैसे लिखना है आपको, है ना। ट्वेल्थ में भी आप इस प्रकार से लिख सकते हो, आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। प्लस बीएससी में भी कैसे लिखना है उसके अकॉर्डिंग जो है मैं नोट्स जो है तैयार करता हूँ, ठीक है। तो फिर आज हम देखने वाले हैं सहलग्नता। सबसे पहले तो इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर डेफिनेशन देखेंगे, फिर इसका टाइप देखेंगे, प्रकार देखेंगे। और linkage थ्योरी गाइस मैं इस वीडियो पे नहीं बता पाऊंगा, नहीं तो फिर वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाएगा, है ना। फिर उसके बाद देखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ linkage. तो फिर linkage थ्योरी जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो फिर क्या क्या देखेंगे एक बार और देख लेते हैं, इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, फिर टाइप्स, फिर इंपॉर्टेंस, ठीक है। तो फिर चलिए बिना स्किप किए वीडियो पे बने रहिए। सबसे पहले देखते हैं इंट्रोडक्शन। किसी व्यक्तिगत प्राणी में जीन की संख्या जो है अधिक तथा गुणसूत्र की संख्या कम होती है, ठीक है गाइस। क्या होता है, गुणसूत्र की संख्या कम होती है और जीन्स की संख्या अधिक होती है। और जीन किस में स्थित होते हैं, गुणसूत्र पर स्थित होते हैं, अर्थात एक गुणसूत्र पर अनेक जीन्स जो है रहते हैं, ठीक है। एक, एक गुणसूत्र पर अनेक जीन्स। स्वतंत्र अपव्यूहन के समय ये जीन या तो एक गुणसूत्र पर पहुंच जाएंगे या अलग-अलग हो जाएंगे, ठीक है गाइस। ऐसे जीन्स का एक साथ वंशागत होना सहलग्नता कहलाता है, linkage कहलाता है, ठीक है। बहुत सारे जीन्स जो है एक ही गुणसूत्र पर स्थित होते हैं और उस प्रकार बहुत सारे जीन्स का जब एक साथ वंशागत होता है या एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाते हैं तब उस प्रोसेस को जो है linkage कहते हैं, ठीक है। ऐसे जीन जो एक ही गुणसूत्र पर स्थित होते हैं सहलग्न जीन कहलाते हैं, ठीक है, या फिर सहलग्न समूह कहलाते हैं, ठीक है गाइस। अब चलिए ये तो हो गया इंट्रोडक्शन, अब देखते हैं डेफिनेशन। सहलग्न जीन का एक साथ वंशागत होना linkage कहलाता है। ये मेमोरी में बिठाने के लिए बहुत ही अच्छा है, है ना, डेफिनेशन। संलग्न जीनों का एक साथ वंशागत होना linkage कहलाता है, ठीक है गाइस। फिर है वह जीन जो एक ही गुणसूत्र पर स्थित होते हैं तथा एक साथ वंशानुगत होते हैं संलग्न जीन कहलाते हैं तथा इन जीन से संबंधित लक्षणों को जो, जो इन, जो इनके साथ वंशागत होते हैं सहल-, संलग्न लक्षण कहलाते हैं, ठीक है गाइस। जो लक्षण इसके साथ वंशागत होते हैं उसे जो है संलग्न लक्षण कहलाते हैं। अब चलिए आगे देखते हैं। थर्ड है टाइप्स ऑफ linkage. तो फिर सहलग्नता जो है दो प्रकार का होता है गाइस, कंप्लीट linkage और इनकम्प्लीट, यानी कि पूर्ण सहलग्नता और अपूर्ण सहलग्नता। चलिए कंप्लीट linkage देख लेते हैं। यह केवल उन्हीं परिस्थिति में संभव है जब संलग्न जीन पास पास हो, ठीक है गाइस। एक ही गुणसूत्र पर जो है अनेक जीन्स होते हैं, तो फिर वो जीन जो है जब गुणसूत्र पर पास पास एक दूसरे के पास पास स्थित होते हैं तब जो है ये कंप्लीट linkage, कंप्लीट linkage होता है, ठीक है। पास पास होने के कारण इनके अलग होने की संभावनाएं कम हो जाती है। क्रॉसिंग ओवर पढ़े हो गाइस आप लोग, है ना।
अगर नहीं पढ़े हो तो फिर नेक्स्ट टॉपिक उसी पर रहेगा। तो फिर क्रॉसिंग ओवर आप लोग जानते हो है ना कि जीन जो है अलग अलग हो जाते हैं, तो फिर पास पास होते हैं, इस वजह से जो है इनमें क्रॉसिंग ओवर नहीं हो पाता है और ये जो है अलग नहीं हो पाते, ठीक है। पास पास होने के कारण इनके अलग होने की संभावनाएं कम हो जाती है। उदाहरण देख लेते हैं। एक स्लेटी रंग के शरीर तथा अल्प विकसित पंख वाली जंगली ड्रोसोफिला का मैथुन काले रंग के काले रंग के शरीर वाली तथा लंबे पंखों वाली ड्रोसोफिला से कराते हैं तो एफ वन पीढ़ी में प्राप्त संतान स्लेटी रंग तथा लंबे पंख वाले होते हैं। ठीक है गाइस, कैसा रहेगा एफ वन में जब हम संतान प्राप्त करेंगे तो फिर कैसा होगा, स्लेटी रंग तथा लंबे पंख वाले, एक गुण इसका और एक गुण इसका, ठीक है। जब एफ वन पीढ़ी के नर संकर ड्रोसोफिला अप्रभावी मादा के साथ संकरण करता है तो दो प्रकार के जंतु बराबर संख्या में बनते हैं। अब जितना थ्योरी मैंने कहा वो समझ नहीं आया होगा, इसको चलो आरेख के रूप में मैं आप लोगों को समझाता हूँ। ये देखिए गाइस, ये जो है स्लेटी रंग और अल्प विकसित पंख वाली ड्रोसोफिला है, ठीक है, कैपिटल बी और स्मॉल we, ठीक है। इधर काले तथा लंबे पंखों वाली ड्रोसोफिला है, इसको हमने स्मॉल बी और कैपिटल वी द्वारा दर्शाया है, ठीक है। बी क्या है यहाँ पे स्लेटी रंग और स्मॉल we जो है वो छोटा पंख, ठीक है गाइस। इधर बी क्या है, काला है और कैपिटल we जो है वो लंबा है, ठीक है, लंबा पंख, ठीक है। अब देखिए इन दोनों के बीच में जब क्रॉस कराएंगे और जब संकरण होगा तो फिर क्या बनेगा, इसका एक गैमेट आएगा, इसका एक गैमेट आएगा, ठीक है। एफ वन पीढ़ी में क्या बनेगा, स्लेटी और लंबे पंख वाले, ठीक है, ये स्लेटी, ठीक है गाइस, और ये लंबे पंख, तो फिर बी कैपिटल वी, तो फिर इस प्रकार से युग्मक यानी कि संतान का निर्माण होगा, तो फिर ये ल-, काले तथा लंबे पंख वाले होंगे। अब क्या बोल रहा है, अप्रभावी मादा के साथ, ठीक है, पुनः अप्रभावी मादा के साथ इसका संकरण कराते हैं एफ वन पीढ़ी के संतान का, ठीक है। तो फिर यहाँ का अप्रभावी क्या है, छोटा पंख है ना, छोटा पंख यहाँ पर क्या है, लंबे पंख है और, अ, काला है, सॉरी स्लेटी है, ये स्लेटी और ये ल-, अ, लंबे पंख है ना। तो फिर यहाँ पर स्लेटी रंग तो आया है लेकिन अल्पविकसित पंख नहीं आया है, तो फिर ये capital V sorry small V को इधर आएंगे और इधर का क्या आया है, लंबे पंख आया है लेकिन काला रंग नहीं आया है, है ना। तो फिर काला रंग क्या है, बी, तो फिर बी और स्मॉल we, ठीक है गाइस। काला व अल्पविकसित पंख वाला ड्रोसोफिला के साथ पुनः इसका जब संकरण कराते हैं तब हमें जो है दो संतान प्राप्त होता है, एक तो स्लेटी व अल्पविकसित पंख वाली और एक काला एवं लंबे पंख वाली, ठीक है। तो फिर इस प्रकार से होता है कंप्लीट linkage इन ड्रोसोफिला, आप ऐसे चित्र लिख सकते हो, ठीक है। समझ में आया गाइस। यहाँ पर स्लेटी पंख और अल्पविकसित पंख रहेगा, यहाँ पे काले और लंबे पंख रहेंगे, ठीक है। ये बी क्या है, ये वी क्या है, यहाँ पे शो हो रहा है। इन दोनों का जब संकरण होगा तो फिर पहले स्लेटी और लंबे पंख वाले संतान प्राप्त होंगे। अब यहाँ का कौन सा नहीं आया है, मतलब कौन सा लक्षण नहीं आया है, छोटे पंख यानी कि स्मॉल we है ना, और इधर का क्या रंग नहीं आया है, काला रंग यानी कि स्मॉल बी। तो फिर ये अप्रभावी मादा होगा, ठीक है गाइस, बी और स्मॉल we यानी कि स्मॉल बी स्मॉल we. तो फिर इसका फिर से इसके साथ संकरण कराएंगे तो फिर ये संतान जो है प्राप्त होगा। अब चलिए देखिए हैं इनकम्प्लीट linkage. इनकम्प्लीट linkage तभी संभव है जब संलग्न जीन दूर दूर स्थित होते हैं, ठीक है गाइस। इनकम्प्लीट यानी कि पूर्ण तरीके से नहीं पहुंच पाते, ठीक है, सभी जीन जो है नहीं जा पाते। तो फिर यह linkage तभी संभव है जब संलग्न जीन दूर दूर स्थित होते हैं, ठीक है। दूर दूर स्थित होने के कारण इनके अलग होने की संभावना जो है बढ़ जाती है, ठीक है गाइस। अब इसका एग्जाम्पल जो है हम मक्के के द्वारा समझेंगे, ठीक है। जब चलिए मैं सीधा ग्राफ ही दिखा देता हूँ आप लोगों को, इसको जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। ग्राफ में मैं पूरा आप लोगों को समझा दूंगा आरेख के थ्रू। इसका जो है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं आरेख। एक रंगीन तथा भरे बीज लिए, ठीक है, मक्के का रंगीन है और भरे, रंगीन यानी कि कैपिटल सी और भरे बीज को जो हमने कैपिटल एस से शो किया है। इधर रंगहीन है ना, रंगहीन और संकुचित को जो है रंगीन, रंगहीन को स्मॉल सी और संकुचित को जो है स्मॉल एस से प्रदर्शित किया है। अब इन दोनों के बीच क्रॉस होगा तो फिर क्या बनेगा, यहाँ का एक आएगा और यहाँ का एक आएगा, तो फिर ये कैसा होगा गाइस, रंगीन होगा, ठीक है, रंगीन और भरा हुआ रहेगा, ठीक है, रंगीन और भरा हुआ रहेगा ये वाला जो होगा, ठीक है गाइस। अब यहाँ पर क्या होगा, इसके साथ पुनः इसका फिर से क्रॉस कराएंगे, ठीक है, क्योंकि इसका गुण तो आया ही नहीं है इसमें। तो फिर पुनः जब इसका संकरण एफ वन पीढ़ी के संतान से करते हैं तो फिर इनके बीच में जो है क्रॉसिंग ओवर होता है इन दोनों के बीच में पहले, ठीक है। तो फिर क्रॉसिंग ओवर होगा तो फिर एक एक गैमेट क्या बनेगा, सबसे पहले तो क्रॉसिंग ओवर कराते हैं, है ना, तो फिर ये तो वैसे ही आएगा और इन दोनों के बीच में क्रॉसिंग ओवर ये, ठीक है, ये क्रॉसिंग ओवर हो रहा है इस प्रकार से, और ये वाला भी ये ऐसे ही लिख देना है। अब क्रॉसिंग ओवर के बाद जब गैमेट का निर्माण होगा, है ना, युग्मक का निर्माण होगा, तो फिर इससे बनेगा कैपिटल सी कैपिटल एस, और यहाँ का देखिए स्मॉल सी जो है कैपिटल एस के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। तो फिर स्मॉल सी कैपिटल एस और ये कैपिटल सी और ये स्मॉल एस, ठीक है। तो फिर ये दोनों जुड़ जाए और इसका गैमेट ये है, ठीक है, और इसका गैमेट स्मॉल सी और स्मॉल एस का ऐसा ही रहेगा, ठीक है। अब इनके बीच जब हम क्रॉस कराएंगे, अब इनके बीच क्रॉस कराएगा इस, तो फिर यहाँ पर देखिए कैपिटल सी कैपिटल एस है ना, और यहाँ का एक आ जाएगा स्मॉल सी स्मॉल एस। तो फिर कैपिटल एस क्या है, रंगीन है, इस कैपिटल एस क्या है, कैपिटल सी रंगीन और कैपिटल एस जो है भरा है ना, तो फिर ये रंगीन और भरे मक्के का बीज होगा। फिर इसके बाद स्मॉल सी कैपिटल एस, ठीक है, फिर स्मॉल सी स्मॉल एस, तो फिर ये होगा, ये क्या है, रंगहीन है, और ये कैपिटल एस क्या है, भरे हुए है ना, तो फिर ये रंगहीन भरे बीज होंगे, ठीक है गाइस। अब यहाँ पर देखिए कैपिटल सी स्मॉल एस, ठीक है, और स्मॉल सी स्मॉल एस, तो फिर ये क्या है, संकुचित है, है ना, स्मॉल एस क्या है, संकुचित है, तो फिर रंगीन, रंगीन और संकुचित बीज हमें प्राप्त होंगे, ठीक है। मैं यहाँ, मेरा यहाँ पर मिस्टेक हो गया था। फिर यहाँ पर देखिए small C small S small C small S, तो फिर स्मॉल सी क्या है, कलरलेस है, और एस क्या है, संकुचित है, तो फिर रंगहीन संकुचित, इस प्रकार से हमें जो है मक्के की संतानें जो है प्राप्त होता है, ठीक है गाइस। तो फिर I hope ये आप लोगों को समझ आया होगा। एक बार और मैं समझा दूँ, यहाँ पर रंगीन तथा भरे और रंगहीन संकुचित हमने लिया, तो फिर पहले क्या बनेगा, रंगीन और भरे बीज बनेगा, ठीक है। फिर उसके बाद इसका रंगहीन और संकुचित का जो है कुछ भी लक्षण नहीं आया, तो फिर पुनः इसका जो है क्रॉस एफ वन पीढ़ी के संतान से किए, फिर इनके बीच जो है क्रॉसिंग ओवर हुआ। फिर जब हम यहाँ पर फिर से क्रॉस कराए इन सभी का, तब हमें जो है ये संतानें प्राप्त हुआ, ठीक है गाइस। अब चलिए इम्पोर्टेंस देख, देख लेते हैं। इम्पोर्टेंस, linkage के कारण जीन कॉम्बिनेशन पीढ़ी दर पीढ़ी एक समान बने रहते हैं, ठीक है। जो जो जीन कॉम्बिनेशन है गाइस पीढ़ी दर पीढ़ी एक समान रहता है, ठीक है। सहलग्नता के कारण आने वाले संभावित लक्षणों को पहले से बताया जा सकता है, जैसे कि हम अभी देखें ना रंगीन, हरे और ड्रोसोफिला में भी देखें तो फिर उस प्रकार से हम पहले से ही लक्षण जो है बता सकते हैं, ठीक है। गुणसूत्र एवं जीन संबंधी ज्ञान हेतु सहलग्नता का अत्यधिक महत्व है, ठीक है। तो फिर ये linkage का इंपॉर्टेंस है गाइस। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay, thank you guys.